नमस्ते दोस्तों, तो आज मुझे पहली बार केसर फ्लेवर का ऑर्डर आया और ये मेरी ही वीडियो देख के मेरे कस्टमर ने मुझे ये ऑर्डर दिया था और ये हाफ केजी का केक होने वाला है। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये वीडियो है और वीडियो को पूरा देखिएगा। और मैंने इस केक को टॉल केक बनाया है, तो इसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने 180 ग्राम के लगभग यहाँ पर अपना ले लिया है प्रीमिक्स और मैंने यहाँ पर 5 इंच का केक टिन लिया है, जिससे इसकी हाइट काफ़ी अच्छी आएगी, क्योंकि जैसा मेरे क्लाइंट ने मुझे फ़ोटो भेजी थी बिल्कुल वैसा ही मैं एग्जैक्ट <laughs> कॉपी करने की कोशिश यहाँ पर मैंने की है। और आप देख सकते हैं कि मैं बस यहाँ पर आज मैंने थोड़ा सा केसर भी सिरप मिलाया है अपने बैटर में, ताकि पूरा फ्लेवर जो है केक के अंदर तक जाए। और मैंने यहाँ पर कितना मेज़रमेंट लिया है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिख जाएंगी मेरे वीडियो में, और आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर दिखाऊंगी। और आप देख सकते हैं कि केसर के धागे भी दिख रहे हैं इस बैटर में, और येलो कलर शायद मेरा ख़त्म हो चुका है, बस किसी तरह थोड़ा सा इसमें एक दो ड्रॉप आया है। ये केसर फ्लेवर है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा अपने बैटर को येलो किया है और इसे 5 इंच के केक टिन में मैं बेक कर दूंगी। और ये 4 इंच का होता तो शायद और मज़ा आ जाता, लेकिन मेरे पास 5 इंच का केक टिन ही है। तो देखिए मेरा केक जो है अच्छे से राइज हो चुका है और मैं इसके टोटल 4 लेयर करूंगी, जिससे इसकी हाइट काफ़ी अच्छी आएगी। और ये 4 इंच के केक टिन में अगर बेक करती तो इसके मैं 5 लेयर करती तो और ज़्यादा खूबसूरत लगता। लेकिन एक बात है कि जब भी हम टॉल केक बनाते हैं तो उसके हिसाब से यहाँ पे मुझे बॉक्स नहीं मिलता है, तो मुझे हर बार 2 बॉक्स को जोड़ के बनाना पड़ता है, तो थोड़ा-सा वेस्टेज मेरा होता है और थोड़ा एक्सपेंसिव जाता है मुझे 2 बॉक्स को बनाना, और थोड़ा-सा झंझट भी लगता है क्योंकि मैं काफ़ी झंझट तो नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ थोड़ा-सा टाइम ज़रूर लगता है ज़्यादा इस 2 बॉक्स को बनाने में। तो बस ये जो टॉप का जो लेयर है थोड़ा-सा पतला सा है और थोड़ा-सा अनइवन सा भी है, तो मैं यहाँ पर सबसे नीचे में इसको रखूँगी ताकि ज़्यादा जब केक को कोई कट करे तो उतना ज़्यादा पता ना चले कि हमारी फर्स्ट नीचे की लेयर कैसी है। तो बस मैंने यहाँ पर ज़रा सा भी अपने अ, केक को नहीं काट के एक्स्ट्रा फेंका है, क्योंकि मैंने एक्स्ट्रा बिल्कुल नहीं लिया है अपने बैटर को। और ये 500 ग्राम तक हो जाए, कम नहीं होना चाहिए। तो जैसा मैंने मेरी एनिवर्सरी का केक बनाया था, मैंने अपने क्लाइंट को पूछा था, तो बिल्कुल वैसा ही मैं यहाँ पर बनाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर किसी ने मेरी पहले की वीडियो देखी है और वो वैसा एक्सपेक्ट कर रहा है और मैं किसी और तरीके से बना दूँ तो शायद वो थोड़ा-सा सोच में पड़ सकता है कि उन्होंने बनाया ऐसा है और मुझे कुछ अलग ही दे रहे हैं। तो इसीलिए मैंने जैसा बनाया था मैंने उनसे बात की और फिर एग्जैक्ट वैसा ही मैंने बनाने की कोशिश की। और जैसा मैंने अपने केक को बनाया था, अगर आपने मेरे पहले की वीडियो नहीं देखी है जो मैंने अपनी एनिवर्सरी पर जो केक बनाया है, आप ज़रूर देखें, काफ़ी खूबसूरत वो एनिवर्सरी केक मेरा बना था। तो एक बार ज़रूर जाके उस वीडियो को देखें। और बस यहाँ पर मैंने अपनी क्रीम से लगा ली है दूसरी लेयर पर भी क्रीम, और इसके बाद फिर मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ा सा अपना कंडेंस मिल्क, और फिर उसके बाद मैं डालूँगी अपना केसर सिरप, और फिर उसके बाद मैं यहाँ पर आलमंड और कैशू के पीसेस भी डालूँगी। और ये आलमंड और कैशू मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिया है ताकि इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आए। और जिस दिन मैंने इस केक को बनाया था उस दिन मेरी बेटी का भी बर्थडे था, और वो केक भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैंने उसे कैसे बनाया है। और मेरे बच्चों को तो सिर्फ चॉकलेट ही पसंद आता है, तो मैं हर बार न चाहते हुए हुए भी मुझे चॉकलेट ही बनाना पड़ता है, लेकिन थोड़े-थोड़े वेरिएशन करती रहती हूँ उसमें, वो भी मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी ताकि आप भी अलग-अलग तरीके का चॉकलेट केक बना सकें। और सच में पाइपिंग बैग में डाल के क्रीम को केक के ऊपर लगाने का मज़ा ही अलग है। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कई बार थोड़ा-सा आलस के चक्कर में मैं ऐसे ही पैलेट नाइफ से भी अपनी क्रीम लगा लेती हूँ, लेकिन पाइपिंग बैग में काफ़ी अच्छे से भर के लगाने से लगता है। लेकिन मेरे जो जितने भी पाइपिंग बैग हैं वो सारे छोटे हैं, तो थोड़ा-सा मुझे मज़ा नहीं आता है। और मैंने ऐसे पूरा बंडल ही ले लिया है छोटे पाइपिंग बैग का, तो अभी जब तक ख़त्म नहीं हो जाता है दूसरा तो मैं लेने नहीं वाली, तो इसीलिए मैं जल्दी पाइपिंग बैग का यूज़ नहीं करती क्रीम लगाने के लिए। जब कोई नोज़ल डाल के डिज़ाइन डालनी होती है तभी मैं लेती हूँ, लेकिन बिना किसी नोज़ल के ये हमारा आज केक बनेगा, बहुत ही खूबसूरत बनेगा। और इस केक का मैंने कितना चार्ज किया है वो भी मैं आपको बताऊंगी। और इस केक को बनाने में मुझे सिर्फ 180 या लगभग 90 ग्राम मैं कह सकती हूँ क्रीम लगा था, और इसमें एक भी नोज़ल का यूज़ नहीं हुआ है, फिर भी ये काफ़ी अट्रैक्टिव हमारा यहाँ पर आज केक बनेगा। तो पूरा देखिएगा मैंने किस तरह से बनाया है। और कभी भी टॉल केक को आप जब ध्यान से थोड़ा-सा देखेंगे तो आप क्रीम बिल्कुल अच्छे से लगाने की कोशिश करें। जब भी आप क्रीम लगाते हैं फाइनल लेयर तो अपने स्क्रैपर को बिल्कुल स्ट्रेट रखेंगे तो आपका जो केक जो है बिल्कुल स्ट्रेट दिखेगा। वरना कई बार क्या होता है कि नीचे का जो केक होता है थोड़ा चौड़ा दिखता है और ऊपर आते आते हमारी क्रीम जो है थोड़ी पतली शायद हम लगाते हैं। तो बहुत सारे लोगों का मैंने केक देखा है, ऊपर से थोड़ा सा कम दिखता है चौड़ा और नीचे से थोड़ा ज़्यादा चौड़ा दिखता है। तो आप कभी भी अपने पैलेट नाइफ को, अपने स्क्रैपर को बिल्कुल स्ट्रेट पकड़ेंगे तो आपका केक एकदम स्ट्रेट दिखेगा, फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आएगी और जब फिनिशिंग अच्छी आती है तो देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव हमारा केक लगता है। और बस मैंने इसे फ्रीज़र फ्रिज में रख दिया था सेट होने के लिए आधे घंटे के लिए और इसके बाद ये सेट हो चुका है मेरा केक और उसके बाद मैं इस पर फाइनल आइसिंग करूँगी। और सच में ये बहुत ही खूबसूरत मेरा <laughs> केक बना था। मेरे क्लाइंट को भी काफ़ी ज़्यादा ये डिज़ाइन पसंद आया था और जैसा उन्होंने भेजा था बिल्कुल मैंने वैसा ही बनाया है। और इसमें आप पाइपिंग बैग नहीं भी यूज़ करेंगे तब भी आप इस केक को बना लेंगे। जिनके पास बहुत सी चीज़ें नहीं है केक सजाने के लिए तो भी ये केक आप बना सकते हैं। और आप मेरे हाथों को ध्यान से देखिए कि मैं कैसे अपने नाइफ़ को घुमा रही हूँ, पैलेट नाइफ़ को। आपको अपने हाथों को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है ताकि आपका केक जो है बिल्कुल, केक की आइसिंग जो है बिल्कुल स्ट्रेट हो। अगर आपने ज़रा भी तिरछा किया तो आपका जो केक है स्ट्रेट नहीं बनेगा, क्रीम जो है ऊपर में थोड़ी कम लगेगी और थोड़ा-सा वो पतला दिखेगा नीचे के मुकाबले। तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं और ये सारी चीज़ें करने के बाद ही अच्छे से समझ में आती है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप देख के भी काफ़ी चीज़ें समझ पाएँ और जब भी आप केक बनाएँ तो आपसे इस तरह की मिस्टेक ना हो। और बस मेरा यहाँ पर केक जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया है। इसमें बिल्कुल भी नोज़ल का यूज़ नहीं होगा और काफ़ी खूबसूरत ये हमारा केक बनेगा। और मैं आ गई हूँ किचन में, प्लेटफॉर्म के ऊपर मैंने इसे रख दिया है और यहाँ पर मैंने लिया है गोल्डन ड्रिप्स और इसे मैं उंगलियों से जस्ट ऐसे हल्का-हल्का सा छिड़कूंगी और ये बहुत ही सुंदर हमारा यहाँ पर पैटर्न बन जाएगा। और ऊपर आप फ़ोटो में देख सकते हैं कि कैसा मेरे क्लाइंट ने मुझे फ़ोटो भेजा था, बिल्कुल मैं वैसा ही यहाँ पर बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। और बस इसे करने के बाद मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और यहाँ पर मैंने आर्टिफिशियल फ्लावर लगा दिया है और यहाँ पे मैंने बर्थडे टॉपर भी लगा दिया है। तो ये रहा केक का फाइनल लुक। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, कुछ नया करने के लिए। तब तक के लिए बाय।